Hello everyone, in this video I am going to explain the question answer of the poem Chivi and its point name is Michael Rosen इस वीडियो में हम करेंगे NCERT Class 7 की English Book Honeycomb की 4th Poem जिसका नाम है Chivi आज हम इसके question and answers को discuss करेंगे Working with the poem का first question है Discuss these questions in small groups before you answer them इन प्रश्णों का उत्तर देने से पहले आप इन्हें छोटे समुह में चर्चा करें इसका first part है When is a grown-up likely to say this Don't talk with your mouth full पच्चे को जो उनके parents हैं उनके गर में जो बड़े हैं वो कब ऐसा कहते हैं कि तब मत बोलो जब तुमारा mouth full हो इसका answer है A grown-up is likely to say this when children start talking in between the meal with food in their mouth ऐसा तब कहते हैं elders जब बच्चे के मुह में खाना होता है और वो बोलते हैं यानि खाना मुह में होते हुए भी वो बाते करते हैं तो बड़े लोग उनको बात करने से मना करते हैं और कहते हैं कि जब खाने से मुह भरा हो तब बोलना नहीं चाहिए बात नहीं करनी चाहिए सेकेंड पार्ट है और कब ऐसा कहा जाता है कि तुम थैंक यू बोलो किसी को यानि आपको संभवत है यहां कब कहा जा सकता है कि धन्यवाद बोलो हमने पोईम में पड़ा था कि जब घर के बड़े लोग बच्चों को बताते हैं कि जब तुमें कोई गिफ्ट दे या तुमारी मदद करे तो उनको थैंक यू बोलना चाहिए इसका अंसर है जब हमें दूसरों से गिफ्ट मिले या कोई अच्छा फेवर मिले तब हमें उनको थैंक्स कहना चाहिए थर्ड पार्ट है और कब पेरेंट्स या बड़े ऐसा कहते हैं कि तुम यह जटाने की कोशिस मत करो कि कोई सोचे कि तुम फनी हो यानि आप यह कब सोचते हैं कि आपको एक वयस्क यह कहेगा कोई नहीं सोचेगा आप मजात कर रहे हैं इसका अंसर है जब हम इतना शाई फील करते हैं कि दूसरों के सामने बोल नहीं पाते अपने आपको express नहीं कर पाते मतलब कुछ भी perform नहीं कर पाते Second question है The last two lines of the poem are not prohibitions or instructions What is the adult now asking the child to do? Do you think the point is suggesting that this is unreasonable? Why? हमारी poem की जो दो last line थी की खुद को independent बनाओ और उसमें ना तो कोई रुकावट डाली गई यानि बंदन है ना ही कोई instruction दियावा है अब इस time adult यानि जो बड़े लोग है वो बच्चे को क्या करने के लिए कहते हैं? क्या तुम्हें लगता है कि जो ये point है वो ये suggest कर रहा है कि ये जो चीज़े है वो तरक संगत नहीं है यदि है तो ऐसा क्यों? इसका अंसर है जो लास्ट टू लाइन्स है उसमें एडल्ट चाहते है कि वच्चे अपना माइंड खुद बनाए माइंड फिक्स करें और खुदी इंडिपेंडेंड होकर डिसीजन ले जो कि तरक संगत नहीं है क्योंकि इससे पहले जो एडल्स थे वो ये नहीं चाह रहे थे कि बच्चे को लव नहीं कर रहे थे कि वो कोई भी डिसीजन खुद ले और वे हमेशा ही उनके सारे फेसले खुद ही ले रहे थे यानि अपने बच्चों के सारे फेसले वो खुद ही ले रहे थे कि तुम ऐसा करो ऐसा मत करो या तुम्हें ये काम करना चाहिए वो काम करना चाहिए और कौन सा काम सही है या कौन सा काम गलत है ये सारी बाते वे बच्चों को समझा रहे थे लेकिन अब वे कर रहे हैं कि तुम्हें अपने decision खुद लेने चाहिए जो कि निश्चे ही एक तर्क संगतबाद नहीं है थर्ड क्वेस्चन है आपको क्यों लगता है आप क्या सोचते हैं कि जो elders है वो इस तरह की चीजें क्यों कहते हैं जो कि point में mentioned है क्या ये important है कि बच्चों को अच्छे manner सिखाएं और उन्हें ये सिखाएं कि public में उन्हें किस तरह behavior करना चाहिए यानि जनता और समाज के बीच में उन्हें किस तरह का व्यवार करना चाहिए क्यों ये चीजें सिखाएं जाने important लगती है तुमें इसका answer है The grown-ups say such kind of things to their children in order to teach them good manners Yes, it is very important to train them to behave in a decent and well-mannered way so that can behave properly in public जो grown-up है, elders हैं वो इस तरह की चीजें अपने बच्चों को इसलिए सिखाते हैं ताकि उनके बच्चे कुछ अच्छे manner सीख जाएं Yes, हाँ ये जो चीजें हैं वो बड़ी important है कि बच्चों को एक decent यानि polite way में, well-mannered way में बात करना, behave करना सिखाया जाए ताकि वो जन्ता के बीच में, समाज के बीच में properly behave कर सके यानि public में अच्छा वेवार कर सके तो ये सारी चीजें बच्चों को सिखाई जानी बहुत important है क्योंकि जो parents हैं वो ही बता सकते हैं कि हमारे लिए क्या सही है और क्या wrong है यानि कौन सा काम सही है और कौन सा काम गलत है 4th question है If you had to make some rules for grown-ups to follow, what would you say? Make at least 5 such rules Arrange the lines as in a poem यदि तुमें कुछ rule बनाने के लिए कहा जाए जिने grown-ups यानि elders को follow करना पड़े मतलब बड़े लोगों को मानना पड़े तो आप क्या कहोगे? कम से कम ऐसे 5 नियम बनाओ और इन lines को आप as a poem की तरह arrange करो मतलब हमें sentence तो बनाने है बट एक poem के way में बनाने है तो हमारा first sentence है Don't abuse तो parents को सबसे पहले हम क्या कहेंगे? क्योंकि parents कई बार जब बच्चों को दमकाते हैं तब कई बार गाल या दे देते हैं तो सबसे पहले हम कहेंगे Don't abuse Early to bed and early to rise Respect your elders कई बार जो बुड़े दादादी होते हैं उनका वो respect नहीं करते तथा कई parents होते हैं जो खुद भी सुबर जल्दी नहीं उठते और रात को late सोते हैं तो ये rules भी हम उनके लिए बनाएंगे अगला rule है No physical punishments बच्चों को बोलते ही parents punishment देते हैं तो एक rule ये भी बना देंगे कि No physical punishments Please spend time with us और एक rule ये भी बनाएंगे क्योंकि जिनके ममी पापा working होते हैं उनको time नहीं दे पाते तो वो बच्चे ये rule भी बना सकते हैं कि आप हमारे साथ कुछ time spend कीजिए ये word meaning आपको homework में करने हैं तथा सारे प्रशनों को class work में करना है